आप सभी का स्वागत है Ravizone farming leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम फिर आ गए हैं Parveen कुमार जी के Poultry farm पर, जहां हम जानेंगे Poultry farm की कुछ अनचूही बातें और पहलुओं के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। भाई जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone farming leader में। वैसे तो लोग आपको जानते हैं, लेकिन फिर भी एक बार आप अपना एक छोटा सा परिचय दें।
मेरा नाम Parveen कुमार है और ग्राम कल्याणपुर, तहसील गढ़मुक्तेश्वर का रहने वाला हूँ।
तो Parveen कुमार जी, आपको ये जो Poultry farm है ये करते हुए कितना टाइम हो गया?
मुझे जी नौ से दस साल हो गए।
नौ से दस साल। तो Parveen कुमार जी, अब जैसे आप नौ दस साल से इस काम को कर रहे हैं, तो आपने इस काम में क्या बात है, कैसा महसूस किया है?
महसूस सही किया है, अपने दाल रोटी सही मिल जाती हैं और अच्छा काम है।
जी। तो जैसे आप कह रहे हैं दाल रोटी सही मिल जाती है, तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस काम की अच्छाई क्या क्या है।
हाँ जी। अच्छा ही ये है कि सबसे पहला रिजल्ट इसका पैंतीस दिन का होता है।
जी
पैंतीस दिन में अपना एक से लेकर के पैंतीस दिन तक अपना लाट बेच दो और पता लग जाता लग जाएगा आपको कितने का प्रॉफिट हुआ, कितने का लॉस हुआ है।
हाँ, मतलब ये नहीं है कि हमने कोई काम कर रखा है तो हम छः महीने में उसका रिजल्ट आ रहा है या साल भर तक हम मेहनत कर रहे हैं।
हाँ,
जैसे खेती भी है तो खेती में जो है तीन चार महीने में हमें पता लगा कि ये प्रॉफिट है, ये लॉस है, या ऐसे हो गया वैसे हो गया।
इसमें तो सैलरी की तरह ही होता है ये।
हाँ, मतलब जैसे कि एक महीने काम करा और सैलरी मिल गई,
जैसे सैलरी एक महीने में, हाँ एक महीने में काम करा सैलरी मिल गई, ऐसे ही इसका है,
और है अपना काम, क्या किसी की नौकरी नहीं करनी, कुछ नहीं करना है।
अपना काम है। हाँ हाँ,
और जो है इसमें जो ये तो अच्छी बात हो गई इसकी। अब ये बताओ कि इसमें समस्या क्या क्या है, इसकी बुराई क्या क्या है काम की।
समस्या तो है जी, ऐसा कोई काम नहीं है जो दुनिया में जो समस्या ना हो।
अच्छा,
समस्या सबसे पहली ये है, इसमें इनकी देखभाल अच्छी तरीके से ना की जाए, पानी ना रखा जाए तो इनमें दिक्कत आ जाती है। वैक्सीन टाइम पे ना लगाई जाए।
हाँ, क्योंकि बीमारी भी बहुत इनकी घातक होती है।
हाँ, बीमारी घातक होती है, चौदहवें दिन की वैक्सीन लगती है इसमें। और सबसे बड़ी समस्या ये है कि फिर मंडी टाइम से नहीं मिलती,
अच्छा, मंडी में उतार चढ़ाव ज़्यादा रेट का होता है।
उतार उतार चढ़ाव, हाँ उतार चढ़ाव ज़्यादा रेट उसका होता है, मंडी का मंदी मिलना। और
अभी क्या है Parveen जी, जैसे कि आप मंडी की बात कर रहे हो, तो मंडी के उतार चढ़ाव को मेंटेन करने के लिए या उससे बचने के लिए हमें किस तरीके का ध्यान करना चाहिए?
हाँ जी,
मतलब कब बच्चा डालना चाहिए, किस किस टाइप से करना चाहिए ये, क्योंकि आपको तो बहुत लंबा टाइम होगा ये काम करते हुए।
देखो जी, मई जून में तो मंडी का तो गिरने का सवाल ही नहीं है, क्योंकि मई जून में तो फार्म अक्सर बंद रहते हैं।
अच्छा।
किसी के पास जनरेटर नहीं होते, किसी के पास पंखे कूलर नहीं होते, तो मेंटेन नहीं हो पाता। हीट स्ट्रोक के आने के कारण बच्चे गर्मियों में मर जाते हैं।
हम्म तो इस टाइम तो कोई मतलब मंदे रहने का सवाल ही नहीं है,
हाँ, इस टाइम तो मई जून में तो मंदे रहने का कोई सवाल ही नहीं।
मतलब कम से कम फार्मों में बच्चे होते हैं।
कम से कम होते हैं, चालीस पचास परसेंट ही फार्म चलते हैं सौ में से।
अच्छा, तो उस टाइम रेट जो अच्छा होता है।
हाँ जी, बहुत। हाँ, जो मार मार्केट में माल नहीं पहुंचेगा तो रेट अपने आप ही ऊंचा होगा।
तो आपने जो है इस गर्मी से बचने के लिए या मतलब बच्चों को ठंडे में रखने के लिए क्या क्या इंतजाम किए हुए हैं?
हमने बच, इस गर्मी से बचने के लिए हमने कूलर भी लगाए हुए हैं, पंखे लगाए हुए हैं, स्प्रिंकलर लगाए हुए हैं, और हमने जो लाइट नहीं आई, हमारा सो, सोलर पैनल लगे हुए हैं, इन्वर्टर बैटरा डाउन हो जाएंगे तो हमारे पास जनरेटर लगा हुआ है, जनरेटर से स्प्रिंकलर चलते हैं, ऊपर पानी का फुहारा चलते हैं। मतलब पूरे बारह घंटे में से हम चार पाँच घंटे पानी के फुहारे चलते रहने देते हैं।
मतलब बिल्कुल एकदम, अब जैसे मान लिया यहाँ बैठे हुए हैं, बाहर बहुत धूप है, टेम्परेचर बहुत हाई है बाहर का, लेकिन हम यहाँ महसूस कर रहे हैं कि यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, और देख रहे हैं कि पंखे वगैरह भी आपके चले हुए हैं, तो मतलब बहुत ही अच्छा आपने सिस्टम बनाया हुआ है।
हाँ। हाँ। हाँ जी।
अब बात आती है कि कई बार क्या होता है कि मंडी के और आपके बीच में
हाँ जी,
भी जो है लाइजिन है, दलाल है, तो उनसे बचने के लिए आप किस तरीके से बेचें जो मतलब उसमें आपको दो पैसे अच्छे बचें?
वो देखो जी, जो मंडी में जाएंगे लेकर के अपना माल, तो वहाँ तो पता नहीं कैसा अपना एक उनका ही कांटा रहेगा, पता नहीं कैसे तोलेंगे कैसे नहीं।
लेक जी।
हम तो एक दो बार मंडी में लेकर के गए हैं गाजीपुर मंडी में, तो हमारे को तो लूटा ही है उन्होंने।
अच्छा,
हाँ, अपने यहीं दो पैसे दो दो रुपये कम दे दो, अपने फार्म पे दो तोल करके, और यहीं नगद पैसे लो।
हाँ, आफत और हैंडक कुछ नहीं।
हाँ, कुछ नहीं है, अपने यहीं तोल करके दो और यहीं यहीं उनसे पैसे लो, नगद पैसे लो और यहीं तोल करके दो।
अगर Parveen कुमार जी आज के टाइम में और आज की तारीख में जाना जाए तो रेट क्या मिल रहा है आपको?
आज की रेट में एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस रुपये तक चल रहा है रेट मंडी का।
अच्छा, अभी फिलहाल जल्दी में आपने कितना माल निकाला है?
अभी मैंने तेरह सौ बच्चा निकाला, साढ़े बारह सौ तेरह सौ।
अच्छा, वो जो आपका पल्ली तरफ जो दूसरा शेड है उसमें से तेरह चौ बच्चे सेल किए हैं, क्या रेट मिला उसका?
हाँ, उसका मिला एक सौ बीस, एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस तक मिला।
अच्छा, अब और ज़्यादा ऊपर हो गया है।
नहीं, नीचे हो गया अब थोड़ा।
अच्छा, अब नीचे हो गया है।
हाँ,
अब अगर हम बात करें कि इनकी जो मेन जो बीमारी है वो कौन कौन सी हैं?
इसमें जी सबसे ख़तरनाक तो गंभारू है, जो चौदहवें दिन की वैक्सीन लगती है उसमें दवाई।
अच्छा, जब चौदह दिन का बच्चा होते ही उसमें वैक्सीन लग जानी चाहिए।
हाँ, उसमें वो गंभारू में वैक्सीन लगोगे तो गंभारू कंट्रोल में आएगी, नहीं तो एक बार गंभारू आ गई तो तीस चालीस परसेंट की मोर्टेलिटी हो जाएगी।
अच्छा, हाँ, तो भाई तीस चालीस परसेंट का तो खेल ही सारा है, मतलब ख़त्म ही मानो उसे एक तरह से।
हाँ हाँ।
और आगे
आगे फिर इक्कीसवें दिन की रानी खेत है।
रानीखेत।
हाँ, रानी खेत में इतनी वो नहीं है, पर इक्कीसवें दिन के बाद तो दस बारह दिन में बच्चा बिक ही जाता है जब तक वो आएगी।
अच्छा, हाँ, इक्कीस दिन का वो वो फिर सेल का नंबर आ जाता है।
हाँ, सेल का नंबर आ जाता है।
अच्छा, एक चीज़ और है, आदमी सोचता है कि वैक्सीन वगैरह बड़ी महंगी होगी, बड़ा वो होगा या मिलने में दिक्कत होगी, तो ऐसा तो नहीं है?
नहीं नहीं, ज़्यादा महंगी नहीं है, दो सौ अस्सी के तीन सौ के बीच में एक हज़ार बच्चों की आती है वैक्सीन गंभारू की। और जो रानी खेत की इक्कीसवें दिन की है वो आती है डेढ़ सौ रुपये की एक हज़ार बच्चों की।
अच्छा,
पर उसको सेफ्टी से रखा जाता है, उसको फ्रीजर में रख रखा जाता है। अगर वो
हाँ, तो ये मान के चलो कि दोनों ही वैक्सीन जो है एक हज़ार बच्चों की लमसम जो है पाँच सौ रुपये में मान लो, पाँच सौ रुपये में एक हज़ार बच्चों का दवाई का खर्चा पूरा हो जाएगा।
हाँ हाँ हाँ।
तो मतलब कोई बहुत ज़्यादा नहीं है और मिलने में तो समस्या नहीं है।
नहीं, मिलने में समस्या नहीं है। हापुड़ चले जाओ, ये सियाना चले जाओ, इनमें मिल जाएंगी। मेरठ चले जाओ, मेरठ में मिल जाएंगी।
अच्छा, ये सारी जगह मतलब अवेलेबल हैं।
हाँ, अवेलेबल है।
अच्छा, दूसरा ये एक बात है Parveen जी कि जो बहुत से लोग हमारे बेरोजगार हैं और कई बार क्या देखा गया है कि हमारे जो किसान के बच्चे हैं वो इस खेती से थोड़ा बच रहे हैं और वो कुछ बाहर भी नहीं जाना चाहते हैं, यहीं कुछ करना चाहते हैं।
हाँ जी। हम्म।
तो उनसे आप क्या कहना चाहेंगे इस जो है मुर्गी पालन के बारे में?
मैं तो जी उनसे यही कहना चाहूँगा, जो खेती वो कर रहे हैं, वो ईख बोते हैं तो ईख में एक साल की एक साल के लिए आती है ईख।
हम्म
और जो कोई भी फसल बोते हैं तो तीन चार महीने से पहले तो कटती नहीं। तीन और ये फसल जो उन्होंने दो हज़ार दो हज़ार का Poultry farm बनाया तो वो एक महीने में रिजल्ट आ जाएगा, एक महीने पैंतीस दिन में।
अब ए
वो सपोज करो वो तीन महीने में चार महीने में फसल काट रहे हैं, उन्हें एक डेढ़ पैंतीस दिन में नहीं बचा तो अगली पैंतीस दिन में बच गया। उन्हें उनके तैंतीस तीन महीने से तो पहले दो फसल आ रही हैं Poultry farm की।
हाँ बिल, बिल्कुल। तो अच्छा, एक बात मान के चलो, जैसे आपने कहा दो हज़ार, चलो दो हज़ार को नहीं, हम बहुत नीचे से बात करते हैं कि एक हज़ार बच्चों को जो है लेने में और पालने में और तैयार करने में हमारा क्या खर्चा आ जाता है
एक हज़ार बच्चों को इस टाइम पे पालने के लिए डेढ़ लाख रुपए का खर्चा आ रहा है अभी टोटल।
टोटल, खरीदना और वो फीड वगैरह सब कुछ खर्चा वगैरह।
डेढ़ खरीदना, फीड वगैरह सब। हाँ, डेढ़ से एक सौ एक डेढ़ से लेकर एक साठ के बीच में पड़ेगा।
अब हम बात कर लेते हैं कि जैसे मान लिया पैंतीस दिन का हो गया, तो वो जो बच्चा है उसका वेट कितना हो जाएगा?
उस बच्चे का जो चूजा आएगा उसका दो किलो की एवरेज हो जाएगी इस टाइम पे।
हाँ, तो वो दो किलो का मतलब एक हज़ार का जो है दो हज़ार किलो हो गया।
हाँ, दो हज़ार किलो हो गया,
अब दो हज़ार किलो आज के रेट के हिसाब से कितने का है?
सवा दो लाख रुपए का बैठेगा।
अच्छा, सवा दो लाख रुपए का। अब खर्चा आपने बताया, हाँ एक सौ बीस, और खर्चा आपने बताया,
एक सौ बीस के रेट से। हाँ, खर्चा डेढ़ लाख, डेढ़ लाख से एक सौ एक साठ तक के बीच में, एक साठ मान के चलो, दस हज़ार दवाई गोली का मान लो।
अच्छा हाँ, तो अब जो है वो दो लाख के करीब आपका सेल हो जाएगा।
हम्म, हाँ हाँ, दो दस के करीब।
अब ये मान के चलो प्रवीण जी कि अगर एक किसान का बच्चा या कोई भी किसान भाई पैंतीस दिन में चालीस से पचास हजार रुपये अपने घर पे रह के और अपनी जगह में सब ये जुगाड़ जोड़ के छोटे से छोटा काम करके अगर कमा लेता है तो कोई बुराई वाली बात नहीं है।
हम्म, नहीं, बुराई वाली नहीं है।
और आप इस Poultry farm के बारे में किसान भाइयों से क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो यही कहना चाहूँगा कि बढ़िया काम है, अपने घर के घर का है, और एक हज़ार छोटे स्तर से शुरू करो पहले।
हाँ, छोटे छोटे।
हाँ
तो प्रवीण जी, अगर मान लिया कोई जानकारी लेना चाहे, विजिट करना चाहे या आपसे कोई जानकारी हासिल करना चाहे तो वो क्या आप उसके बारे में जानकारी देंगे?
हाँ, दे देंगे जानकारी।
अगर कोई चूजे या फीड वगैरह की कोई जानकारी लेना चाहे, वैक्सीन की जानकारी लेना चाहे, या ये है कि आपके फार्म पे आके रह के ट्रेनिंग के तरीके से ट्रेनिंग लेना चाहे,
हाँ सब, हाँ ट्रेनिंग भी मिल जाएगी।
सारी कुछ जानकारी आप अवेलेबल कराएंगे।
हाँ हाँ जी।
तो प्रवीण जी, आपने ये Poultry farm के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी और ये सारी बातें बताई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, आपने प्रवीण कुमार जी से Poultry farm के बारे में इतनी अच्छी जानकारी ली। अगर उनकी दी हुई जानकारी और मेरी की हुई कोशिश अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।